कान में घुश जाता है कन गोजर जो है कान में सोते समय घुश जाता है लोगों का साथियो शिक्स इस्पोर्टेट बीटल इतना ही जादा जहरिला कि लोग देखते ही से मार डालते हैं विडियो कान तक जरूर देखें साथियो अस्सलाम आलेकूम नमस्कार साथियो बहुत मुद्दत के बाद एक ऐसा ही उडने वाला कीड़ा हमारे हाथ में आया है जिसे देखकर लोग आशर्ज हो जाते हैं हमारे जहरखंडी भासा में इसे साप बगाली कहते हैं यानि साप को वाच करता है और इंगलिस में six spotted beetle इसके सरीर में छेठो क्या है? spotted है इसे छर्बिंदा भी कहते हैं और बहुत ही जादा जहरिला लोग कहते हैं इसे ये जिस जगह पर रिंगते हुए घुमते हुए रहता है लोग समझते हैं कि इसी जगह पर साप भी है तो आईए इसकी हकीकत को हम और आप समझने का परियास करें और ये अगर काटता है जलन काफी तेज का होता हुए जलन को खतम करने के लिए हम आपको एक बहुत ही उचित सलाह देंगे साथियो वो आप ध्यान में रखियेगा सावधानी हटी पुड़ी सबजी बटी आप इस तरह बिलकुल शिक्स स्पॉटेट बेटल देखिये यही असली छर्विंदा है यह जहां घुमता है लोग कहते हैं कि वहाँ पर साप भी रहता है यह बिलकुल अन्द विश्वास है साथियो देख रहे ना बड़ा ही प्यारा और बहुत ही सुन्दर इसके सरीर में एक दो तीन चार पांच है इसलिए six spotted beetle इसका गुगल में नाम है और साथियो यह हलका बिसैला भी है यह काटता है लेकिन उड़ने का भी छमता रखता है एक तरह का कीड़ा है जो उड़कर एक जगा से दुसरे जगा बड़ा आसानी से चला जाता है यह कीड़ा अगर काट ले या कन गोजर या कन खजूरा तो मेरा खुद का मानना है कि यह घरेलू उपचार करें किस तरह उपचार होगा यह भी सुन ले साथियो लहसुन और प्याज को पीसकर लेप बना ले और जिस जगह छर्विंदा ने काट लिया है उस जगह लगा दे जहर तुरंत उतर जाएगा ध्यान रहे कभी कभी कन गोजर कान में घुच जाता है तो उसे बाहर कैसे निकाले यह भी ध्यान से सुन ले कन खजूरा या कन गोजर कान के अंदर समागिया तो कैसे बाहर निकाले पानी में सिंधा नमक मिलाकर कान में डाले ऐसा करने से कन खजूरा मर जाएगा या फिर पानी के साथ ही बाहर आ जाएगा या एक जहरीला बहुत सारा इसके अंदर टांग होता है और एक जहरीला कीड़ा है और ये कीड़ा का नाम है सिक्स इस्पोर्टेड बेटल बड़ा ही अजीब टाइप का ये कीड़ा है इसे लोग देखते ही जहारखंड में मार डालते हैं साथी वो मारे नहीं कीड़ा मकोड को बचाएं और उड़ने में काफी सच्छम है ये एक जगा से उड़कर दुसरे जगा चला जाता है बच्पन में हम भी सुना था कि ये बहुत ही ज़्यादा जरीला है लेकिन ये हलका बिसैला है ये हलका बिसैला इसे कुछ काटने से होता नहीं है लोग अफवा उड़ा दि ये भी बिल्कुल फेक है साथियो अंद विश्वास है चलिए फिर एक वीडियो में मिलेंगे देखते हैं साथियो से उड़ाने का परियास करते हैं अगर उड़ जाए तो बेहतर होगा लल्टू जी जरा देखिए कैमरा में उड़ तो नहीं पाया लेकिन ये रिलीज हो ग जैहिन जैभारत गर्ब से कहेंगे बंदे मातरम बंदे मातरम बंदे मातरम